अक्सर अपने बयानों को लेकर चर्चा में रहने वाले उत्तर प्रदेश शिया वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष वसीम रिज़वी ने एक नया बयान जारी किया है। उन्होंने कहा है कि बनारस से पीएम मोदी हिंदुस्तान में सबसे बड़ी जीत दर्ज करेंगे और ये अयोध्या में ram mandir निर्माण के शुभ संकेत होंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि देशद्रोही और नफरत फैलाने वाले लोग जो भारत को खंडित करके एक और पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, मोदी की ये जीत उनके विचारों की करारी हार होगी।
काशी से मोदी जी की हिंदुस्तान में सबसे बड़ी जीत, अयोध्या में ram mandir निर्माण शुरू होने के शुभ संकेत होंगे। देशद्रोही और नफरत फैलाने वाले जो भारत को खंडित करके एक और पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, ये जीत उनके विचारों की करारी हार होगी। देश में सबसे बड़े चुनाव में भारत की जीत लगभग तय है। भारत एक बार फिर मोदी जी के मजबूत और सुरक्षित हाथों में जाने को तैयार है।
बता दें, supreme court ने गुरुवार को ही वसीम रिज़वी को 15 दिनों में सरेंडर करने का आदेश दिया है। रिजवी पर वक्फ की संपत्ति कब्जा करने और मुतवल्ली पर हमला करने के मामले में केस चल रहा है। ये मामला 2012 में lucknow की दरगाह हजरत अब्बास में नई कमेटी को प्रबंधन प्रभार सौंपने के दौरान का है। Bureau report, Satyodaya.